Weren't का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Weren't जो है वो वर नोट को साथ में लिखा जाता है, तब उसको Weren't कहते हैं। यानी कि weren't is a common contraction of words were not. It is used in English to indicate the negative form of the verb to be in the past tense when referring to multiple people और थिंग्स। यानी कि जब हम एक से ज़्यादा चीज़ों के बारे में ये कहना चाहें कि नहीं थे या नहीं थी, तो उसके लिए Weren't का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि they weren't at the party last night, यानी कि they were not at the party last night, यानी कि वे कल रात पार्टी में नहीं थे। We weren't sure if it would rain so we brought umbrellas, यानी कि वी वर नॉट श्योर मतलब हम श्योर नहीं थे कि बारिश होगी या नहीं होगी, तो इसलिए हम अम्ब्रेलाज यानी छाता ले आए।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।